अठार्मी सदी में भारती राजनिती के गलियारे में चानक के चात्री के समान गूजने वाला एक ही नाम था नाना फटनविस यूरोपी इतिहासकारों ने येने आदर पूर्वक मराठा मैकिया वैलिक है के सम्बुदित किया ऐसे नाना फटनविस का मराठा समराज के अशान्ती काल में एक अद्विती शक्ती बनकर उभनना अपने आप में इतिहासिक था 12 फरवरी 1742 को 17 में चित्पावन ब्रहमन परिवान में जन्मी नाना को बराठाओं के भाग से जुड़ी परंपरा वरासत में मिली पेशवा से उनके दादा के गडबंधन के कारण उन्हें फटनविस के उपादी से सम्बानित किया गया नाना के जीवन में महतपूर्ण पढ़ाव आया 1761 में हुए पानीपत के तीसरे युद्ध के समय इस संकट भरे काल में आंतरिक विखठन और बिटिश इस्ट इंडिया कंपनी की बड़ती ताकत की बीश नाना ने मराठा संग को मजबूत बनाने में अपनी महतपूर्ण भूमिका निभाई उनका प्रभाव सिर्फ युद्ध के मैदानों तक ही नहीं बलकि व्यापक रूप से राज विवस्था में भी विस्तारित था 1773 में पेश्वा नारायन राव की हत्या के बाद उन्हें बारा भाई कौंसल की स्थापना की सामराज की स्थिर्था सुनुश्यत करते हुए नारायन राव के मनों प्रांत जन्में बेटे माधव राव द्युतिय की रक्षा भी उन्होंने की नाना का बहुत बड़ा योगदान ये भी था कि महार जी शिंदे के साथ मिलकर उन्होंने मुगलों पर ऐसी चाल चली कि अंत में मुगल बस मराठाओं के हाथ में कटपतली बन कर रहे गए और दिल्ली पर भगवा फैराने लगा सन अठारा सों में मराठा चान के नाना फटनबीस ने पुने में अंतिम सांस ली इस कुशल नितर्त करता की मृत्यू ना केवल एक युग के अंत कियों संकेत कर रही थी बलकि उस मराठा संग के पतन के काल की भी शुरुवात दर्शा रही थी जिसने बिटिश प्रभुत्व के बढ़ते खत्रे के बीश भारती इतिहास की एक नए अध्याय की नीव तयार की आज उनकी जहनती पर प्राच्यम इस महान कुशल और धुरंदर राजनिता का नमन करता है की बेड़ जबन ट पर नमन करता है कि रुपते भुपते लो गुर्ण गपिंद सबस्भाश ओन